Family Guru. साकार करें सपने अपने।
सबसे पहले आज का पहला महा उपाय क्या है ये जानते हैं। क्या वजन बहुत बढ़ गया है? कम नहीं हो रहा। रविवार को एक काले रंग का धागा लें, उसे अपने सीधे हाथ की लिटिल फिंगर की जड़ में बांध लें। इस पर लेड की, जिसको हम रांगा बोलते हैं, लेड की रिंग पहन लीजिए। धीरे धीरे वेट कम होने लगेगा। अब दूसरा महा उपाय जान लीजिए, इसका वक्त आ गया है। क्या पैसे का फायदा नहीं हो रहा है? ऐसे में सैटरडे को घर में दही बड़े और सोंठ बनाएं या बाजार से खरीदें। इसे किसी गरीब बूढ़े व्यक्ति को दान में दें। ऐसा पांच शनिवार करें, धन लाभ होने लगेगा। अब आपको तीसरे महा उपाय बताने का वक्त आ गया है। क्या आपको हर काम में सफलता नहीं मिल रही है? आपको एक मंत्र का जाप करना है। पहले वो मंत्र नोट कर लीजिए। मंत्र है सिद्धि विनायकाय नमः। इस मंत्र की रोज एक माला का जाप करें। अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है, झटपट से ये बता देती हूँ। क्या दुश्मनों से बचने का तरीका नहीं मिल रहा है? दुश्मन लगातार आपको नुकसान दे रहे हैं। मंगलवार या शनिवार को रात को मोर का एक पंख लेकर मंदिर जाएं। वहां हनुमान जी को पंख ऑफर करें और उनके माथे से थोड़ा सा सिंदूर लेकर किसी डिब्बी में रख लें। सिंदूर और पंख लेकर घर आ जाएं। उस सिंदूर से अपने शत्रु या जो आपको परेशान कर रहा है उसका नाम पंख पर लिखें। अगले दिन सुबह उठकर बिना नहाए मोर पंख को पानी में बहा दीजिए या उसके पास छोड़ दीजिए। अब आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बता देती हूँ, इसका वक्त आ गया है। क्या बिजनेस में फायदा नहीं हो रहा? बहुत कोशिश करके हार चुके हैं। लाल चंदन में पानी मिलाकर इंक बनाएं, फिर इस इंक से भोजपत्र पर किसी भी पेड़ की टहनी से यंत्र बनाएं। इस यंत्र को अपने बिजनेस सेंटर, अपने ऑफिस की दीवार पर, अपने जॉब की जगह पर, किसी ड्रॉर में, कैश की जगह पर कहीं भी रख सकते हैं। फायदा होगा।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।